Hello friend, welcome to Coding Tag. Coding Tag में आपका स्वागत है। मैं योगेश खन्ना आज आपको जिस फंक्शन के बारे में बताने जा रहा हूँ, ये फंक्शन बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अमेजिंग है। ये फंक्शन स्पेशली आईटी कंपनीज़ के लिए ज़्यादा ज़रूरी है इस फंक्शन का यूज़ करना। और डिज़ाइनिंग कंपनीज़ हो गई, ग्राफिक डिज़ाइनर्स हो गए, कंटेंट राइटर्स हो गए, इनके लिए ये फंक्शन स्पेशली बना है। और इस फंक्शन का यूज़ करके ये अपनी प्रोडक्टिविटी और ये जो क्लाइंट को कमिटमेंट करते हैं कि हम आपका प्रोजेक्ट इतने टाइम में कंप्लीट कर देंगे, उसके लिए बहुत ज़रूरी है। एक्चुअली क्या होता है कि जब भी हम कोई कस्टमर से प्रोजेक्ट लेते हैं, हम एक रफली लगा लेते हैं कि हाँ ये प्रोजेक्ट हम टेन डेज़ में कंप्लीट कर देंगे। तो जब हम प्रोजेक्ट उठा रहे होते हैं तो हम ये भूल जाते हैं कि टेन डेज़ के अंदर हमारे सैटरडे संडे भी होंगे, हमारे वीकेंड्स भी होंगे, हॉलीडे भी होगा कोई ना कोई नेशनल हॉलीडे। बट हम प्रोजेक्ट उठाते टाइम में उस चीज़ का ध्यान नहीं दे पाते या वो हमारे माइंड से निकल जाता है। क्योंकि आप कंपनी के बॉस हैं, आप सेल्स पर्सन हैं, बट आप ये भी ध्यान दीजिए कि जो टेक्निकल पर्सन है जो इस पर काम करेगा आपके प्रोजेक्ट के ऊपर, बट वो तो वीक डेज़ में ही करेगा। तो चलिए हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस फंक्शन का यूज़ कैसे करना है और इस फंक्शन से हमें कैसे बेनिफिट होगा वो मैं अब आपको बताता हूँ। ये आपके सामने देख रहे हैं एक स्क्रीन है, एक्सेल का फॉर्मूला मैंने आपको बनाया यहाँ पर दिखाया हुआ है। यहाँ पर प्रोजेक्ट लिखा हुआ है, प्रोजेक्ट का नेम है ये, कंप्लीशन डे टाइम मैंने 15 डेज़ कस्टमर को बोला है कि 15 दिन में आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट कर दूंगा। जिस दिन मेरी डील हुई है स्टार्ट डेट है वो फर्स्ट जनवरी। तो अब ये देखते हैं कि 15 डेज़ हमारे कब कंप्लीट होंगे। Is equal to work day bracket start, यहाँ पर आपसे पूछ रहा है स्टार्ट डेट, स्टार्ट डेट मैंने सेलेक्ट कर ली, कोमा हमें कितने दिन का टाइम मिला प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए 15 डेज़ का, कोमा हॉलीडेज़ कि सैटरडे संडे के अलावा कुछ हॉलीडेज़ भी होंगे, उन हॉलीडेज़ पे आपका स्टाफ छुट्टी पर होगा, सो आपको उन हॉलीडेज़ को भी ध्यान में रखना है। तो मैंने लेफ्ट साइड में कि बेसिक कुछ हॉलीडेज़ लिखे हुए हैं जनवरी के, सो मैंने इनको भी सिलेक्ट कर लिया, bracket close and enter. So यहाँ पर आ रहा है एंड डेट 27 जनवरी 2021, यानी कि फर्स्ट जनवरी को हम प्रोजेक्ट उठा रहे हैं और हमें कंप्लीट करने के लिए 15 डेज़ मिले हैं, 15 working days. So that means कि हम ये प्रोजेक्ट कस्टमर को हैंड ओवर कर सकते हैं 27 जनवरी 2021। बट एक चीज़ ध्यान रखना, जब हम वर्क डे फार्मूला यूज़ करते हैं तो इसमें हम वीकेंड्स में सैटरडे संडे को वीकेंड्स काउंट करते हैं। बट कई कंपनीज़ में क्या होता है, कई कंपनीज़ में वीकेंड्स सैटरडे संडे नहीं होता है, कईयों में सिर्फ संडे होता है, कईयों में सिर्फ सैटरडे होता है, या कईयों में सिर्फ संडे मंडे होता है, कईयों में बीच में भी वीक डे ऐसा होता है जिस दिन वो अपनी स्टाफ की छुट्टी करते हैं, संडे को नहीं करते। तो it's depend on the category of business, it's depend to the business to business. तो चलिए हम देखिए इसके लिए हम जो फार्मूला यूज़ करेंगे वो करेंगे work day dot I N T L is equal to work day dot I N T L bracket start. So यहाँ पर आपसे सबसे पहले पूछ रहा है स्टार्ट डेट, मैंने यहाँ से स्टार्ट डेट सेलेक्ट कर ली है, कोमा प्रोजेक्ट हमें कितने टाइम में कंप्लीट करना है 15 वर्किंग डेज में, कोमा वीकेंड, अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपके सामने ऑप्शंस आ रहे हैं। वन का मतलब ये है कि सैटरडे संडे, टू का मतलब है संडे और मंडे, थ्री का मतलब है मंडे ट्यूसडे, या फिर अगर आपको लगता है कि आपका सिर्फ हॉलीडे संडे को होता है तो आप यहाँ से सिर्फ संडे को सिलेक्ट कर सक-, कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया Sunday only and then holidays. तो मैंने यहाँ से अपने हॉलीडेज भी सिलेक्ट कर लिए, bracket close and then enter. So Sunday अगर आपका सिर्फ वीकेंड है, अगर आपका हॉलीडे है, तो उसके हिसाब से अगर आप फर्स्ट जनवरी को प्रोजेक्ट उठा रहे हो तो आप उस प्रोजेक्ट को डिलीवर कर सकते हो twenty first of January fifteen days के हिसाब से। सो गाइज, मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया है कि Workday और workday I N T L का कैसे यूज़ करते हैं, इसका कैसे आप बेनिफिट उठा सकते हो, कैसे आप कस्टमर को एक एग्जैक्ट कमिटमेंट कर सकते हो कि आप उनका प्रोजेक्ट कब तक डिलीवर कर देंगे। सो अगर आप इस फंक्शन को सीख चुके हैं और अगर आपको लगता है कि आपके लिए बहुत बेनिफिशियली है और आप इसका यूटिलाइज़ कर सकते हैं, so please like this video and subscribe my YouTube channel. और मैं आपको फिर एक बात कहना चाहता हूँ, मैनुअली छोड़ के आप इन फंक्शंस को यूज़ कीजिए जिससे आपकी प्रोडक्टिविटी इम्प्रूव हो। Bye bye, see you in next video. Thank you.